हिंदुओं के रहने के स्थान को हिंदुस्तान नहीं कहें तो क्या कहें? भारत कह के पाकिस्तान बंटवाने की तैयारी है क्या?
जी देखिए, इंडिया नाम का विरोध नहीं, उन्होंने ये समझिए कि प्रमोशन कर दिया। हम भारतीयों को बता दिया कि वोट हमें किधर डालनी है, अगर इशारे की बात समझी जाए।
हिंदुस्तान है ये ये हिंदुओं का ही स्थान है और हिंदुओं के रहने का हम जैसे हैं बेचारे अंडा तक नहीं खा रहे हैं।
दे दी हमें आज़ादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। लाखों लाख क्रांतिकारियों का बलिदान किसके लिए हो गया, हमें तो ये बता दो।
इंडिया नहीं नाम होना चाहिए, अब हम लोगों को भारत कहना चाहिए इसका।
नहीं, मैं mohan bhagwat जी से ही बस, हमारे पूजनीय सरसंचालक जी, उनसे बस मेरा ये कहना है कि हम भारत क्यों कहें, हम तो हिंदुस्तान कहेंगे ना। हिंदुओं के रहने के स्थान को हिंदुस्तान नहीं कहें तो क्या कहें? भारत कह के पाकिस्तान बंटवाने की तैयारी है क्या? भारत कह के पाकिस्तान देने की तैयारी है क्या? हिंदुस्तान कहेंगे कुछ नहीं देंगे, क्यों देंगे? हिंदुस्तान है ना, हिंदुओं के रहने का स्थान है हिंदुस्तान, अब कुछ नहीं देंगे, ऐसा क्यों नहीं कह रहे हम?
तो कश्मीर भी तो ऋषि कश्यप के नाम पे था, ऐसे नाम पे से तो आप जोड़ते रहो, लेकिन 98% मेजोरिटी मुस्लिम्स की है वहाँ पे।
देखिए, जो ऋषि कश्यप थे उस दौरान जो नेहरू जी के द्वारा जो भी काम किया गया, आप भी जानते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल उस समय सक्रिय भूमिका में थे और उन्होंने कहा कि मैं इसे कर देता हूं, तो नेहरू जी का साफ कहना था इसे मैं देखूंगा, देख लिया उन्होंने। तो इसी प्रकार से हम भी तो कह रहे हैं, हम भारत नहीं कहेंगे, हमें हिंदुस्तान कहना है आज। हम क्यों, हम फिर दोबारा से पाकिस्तान देना चाहते हैं? हम पाकिस्तान दूसरा बनता हुआ हिंदुस्तान में से नहीं देख सकते। आप हिंदुओं को क्यों नहीं बता रहे, कट्टरता पूर्वक कह लो या वैचारिक रूप से, कि आपका स्थान है ये? मुझे क्यों दोबारा से शालीन बनाया जा रहा है? क्यों? एक आपने गीत सुना, उन्नीस सौ सैंतालीस में गीत बजाया जिसने हिंदुओं का खून पानी किया, दे दी हमें आज़ादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। ये किसी व्यक्ति विशेष के लिए बनाया हुआ गीत है। वो साबरमती के संत कौन है आप भी जानते हैं। तो मैं बता दूं कि भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आजाद, लाला लाजपत राय, मंगल पांडे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे लाखों लाख क्रांतिकारियों का बलिदान किसके लिए हो गया, हमें तो ये बता दो। वो साबरमती का संत कौन सा युद्ध ऐसा लड़ बैठा जो उसने लास्ट तक फाइनल टच में जाकर कंप्लीट किया हो? एक बता दो मुझे, एक, एक भी कोई ऐसा युद्ध, कोई ऐसा आंदोलन।
खैर वो तो स्टडी कहती है कि देखो सेकंड वर्ल्ड वार के बाद इंग्लैंड कमज़ोर हो गया था, इसलिए वो, वो छोड़ के गए हैं, खुद से छोड़ के गए हैं, नहीं तो आपके लिए राष्ट्रपति भवन नहीं बना के गए वो।
बिल्कुल बिल्कुल सत्य बात है। वो यहाँ से किसी भी प्रकार से असली लूट लाट के जो भी व्यवस्था बना के अपने चार छह चमचे छोड़ के, है ना, अपने चार छह चमचे छोड़ के व्यवस्था बना के, ताकि हम वहाँ आते रहेंगे जाते रहेंगे।
आग लगा के जहाँ भी उन्होंने ऐसे छोड़ा वहाँ आग जरूर लगा, आग लगा।
आग लगा के, आग लगा के गए और आग बढ़िया वाली लगा के गए। और उन्होंने मुझे लगता है कि बढ़िया सी आग लगा दी है ज़िंदगी भर तक के लिए, और अपने जो चमचे छोड़े थे उन्होंने हमारे जान को जो जुद्ध बोया है, जो हमारे मतलब मुझे लगता है कि छाती पर मूंग दली है एक, वो हमें काटनी ही पड़ेगी हर हालत में। अगर वो नहीं काटी तो मुझे लगता है कि आने वाला समय हमारी बहन बेटियों के लिए और इस हिंदू समाज के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है।
जी देखिए, इंडिया नाम का विरोध नहीं, उन्होंने ये समझिए कि प्रमोशन कर दिया, हम भारतीयों को बता दिया कि वोट हमें किधर डालनी है, अगर इशारे की बात समझी जाए तो। उन्होंने कहा ना इंडिया पे नहीं डालना, सारे विपक्षी दलों ने अपने गुट को मिला करके वो नाम इंडिया रखा है, तो उन्होंने हमें इशारा कर दिया कि भाई इधर वोट नहीं गिरनी है, वोट जिधर गिरनी है वो समझ जाओ बस खाली।
वो वो भारत पे डालनी है, इंडिया पे नहीं डालनी है।
वो भारत पे डालनी है, भारत भाजपा पे डालनी है, मतलब मैं तो ये कहना चाहूँगा।
सब चोर बैठे हैं, सब चोर बैठे हैं इंडिया में।
भाई सही है, उनका कहना भी सही है। जो mohan bhagwat जी ने बोला है उनका कहना बिल्कुल सत्य है। समझो समझो परको इंडिया, और उन्होंने कहा इंडियन, और इन्होंने जो mohan bhagwat जी ने कहा है भारत, भारत भाषा भक्ति है, तो भक्ति की तरफ बढ़ो तुम, उधर मत बढ़ो।
और इशारों इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो।
जो गठबंधन में आपस में लड़ाई हो रही है उनकी, भाई तुम उधर जाओगे तो बात के बात तो वही फर्क पड़ेगा, मतलब सिस्टम वही रहेगा भाई, सब लोग उधर ही भग रहे हो। गठबंधन किस बात का है, ये टूटना है, ये गठबंधन चलेगा नहीं, ये ध्यान रखना आप। तो भली बात नहीं, आप जानते हैं ना, तो उन्होंने mohan bhagwat जी ने सही कहा है और हम उनके समर्थन में हैं और हम भी कहीं ना कहीं संघ से हैं, हम हिंदूवादी हैं, सनातनीवादी हैं, हम समझते हैं इस बात को। और जितने भी हमारे जो सनातनी प्रेमी हैं वो समझें उन्होंने क्यों बोला है, विरोध नहीं है इसमें, हम उनके साथ हैं। संगठन को ही तो हमें हराना है। जो उन्होंने जो संगठन इकट्ठा करा है इतना, पता नहीं कहाँ कहाँ से पकड़ पकड़ के लेके आ रहे हैं, किसी के पप्पू बप्पू यानी कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, उनका भरोसा ना, क्या क्या करते हैं, कोई भरोसा नहीं उनका है, उन पर लोग हंसते हैं। क्या राजनीति चलाएंगे साहब वो।
अच्छी बात भी है, कोई दिक्कत नहीं है, उन्होंने कहा, लेकिन हिंदुस्तान है ये, ये हिंदुओं का ही स्थान है और हिंदुओं का रहने का, हम जैसे हैं बेचारे म-, अंडा तक नहीं खा रहे हैं, कुछ भी नहीं खा रहे हैं, बताओ ऐसी मीट मछली में।
यार वो तो मैं भी नहीं खाता, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
अरे तो वही तो सनातनी हो गया, मीट मछली खाते तुम्हारा धर्म भ्रष्ट हो गया भाई, तुम सनातनी रह कहाँ गए ये बताओ। सबसे ज्यादा मीट की दुकान पे हिंदू ही खड़ा है।
लेकिन मुझे आज तक एक भी ऐसा ब्राह्मण का लड़का नहीं मिला जो ना खाता हो। खाते हैं, एट्टी परसेंट खाते हैं
नहीं खा, नहीं खाते ये रे हम हैं, ये हैं, बराबर में हैं, वो हैं।
भाई, गिनती के लोग हैं,
हाँ तो गिनती के, वो गिनती के ही जगह नहीं है।
भाई साहब इस, इसके बारे में मैं जवाब दूंगा।
गिनती के लोग हैं। मुझे
देखिए मैं इसका जवाब दूंगा। बहुत अच्छा आपने प्रश्न किया कि ज़्यादा से ज़्यादा ब्राह्मणों के ही बच्चे या हिंदुओं के बच्चे ही क्यों खा रहे हैं, ये आपका बिल्कुल सही कारण है। सबसे ज़्यादा आप ये देखिए कि हिंदुओं में सबसे बड़ी होड़ क्या मची हुई है कि हम अपने बच्चे को किस किस स्कूल में पढ़ाएंगे, क्रिश्चियन स्कूल में पढ़ाएंगे। आप वहाँ का पढ़ाई का स्टेटस देखिए। सबसे पहली बात, सबसे बड़ा जो प्रभाव पड़ता है बच्चे के ऊपर वो एक शिक्षक का पड़ता है।
ठीक है, अगर मैं आपको आज गारंटी के साथ ये बात कह सकता हूँ कि अगर किसी शिक्षक ने किसी बच्चे को ये कह दिया कि बेटा आपने क्या खाया, तो बेटा बोलेगा मैंने आज अंडा खाया। और शिक्षक ने कहा अरे बेटा आपने बहुत गलत बात कर दी, अंडा तो खाना नहीं चाहिए, अंडा तो बिल्कुल देखो पेट में जाता है, वहाँ पॉटी होती है, ये होता, आपने बता दिया। मैं आपको गारंटी के साथ ये कह सकता हूँ, और ये मैंने देखा है, इसका उदाहरण मोमडन का बच्चा है, वो अंडा छोड़ो भाई साहब, प्याज लहसुन तक नहीं खाता। तो टीचर का जो प्रभाव, अब जब आप क्रिश्चियन स्कूल में भेजेंगे, आप ज़्यादा मॉडर्न युग में जाएंगे, तो वो प्रभाव जो बच्चे पे आ रहा है ना, वो कहते हैं बेटा कुछ भी खाइए, संडे हो या मंडे, रोज़ खाएं अंडे। तो बस विचार चेंज कर दिया ना बच्चे का, तो वो बच्चे फिर वो खाना चालू कर देते, कहते कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, डजन मैटर, डजन, वो डजन मैटर ना होने की वजह से ही सारा मामला गड़बड़ हो रहा है।
देखिए हमारे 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 जो हमारा जो देश है जो विश्वगुरु कहलाया था, जैसे भाई साहब ने बताया कि अध्यापक के ऊपर विश्वगुरु कहलाया था, उस समय हमारे यहाँ गुरुकुल चला करते थे और आज वो गुरुकुल जो नाम है उसका आगे गुरु हटा दिया गया और वो स्कूल हो गया है। तो जैसे ये बता रहे हैं कि कॉन्वेंट स्कूल हो गए, ये जो स्कूल जो नाम दे दिया गया, जहाँ स्कूल ही नाम आ गया है, पहले ही गुरु के आगे से गुरु हटा के इस कर दिया गया, जिसको ईसा मसीह कह लो या फिर उनकी विचारधारा कह लो, वो जो बढ़ा दिया गया तो वो तो उसी को बढ़ावा देंगे।
मैकाले की शिक्षा पद्धति ने भी बहुत बहुत सारी चीज़ें खराब कर दी हैं।
और जैसे आपने अभी बताया कि जो ब्राह्मणों के जो बच्चे, एक कहीं ना कहीं देखो ये लोगों के अंदर विचारधारा बनी हुई है, मैं इस बात से पूरा पूरा सहमत हूँ कि लोगों की जो मेंटलिटी बनी हुई है कि ब्राह्मणों के बच्चे आज मैं बहुत कम देख रहा हूँ कि जो खा रहे हैं। मैं कहता हूँ कि अगर एक सफ़ेद दीवार पर आप एक दाग देखो ना काला वाला, तो आपको सफ़ेद दीवार में काला दाग दिखाई देगा। तो ऐसी ये विचारधारा है। आप अगर उन लोगों को देख रहे हो तो उनको भी तो आगे बढ़ा जो नहीं खा रहे हैं। मैं आपके सामने खड़ा हूँ, नाम मेरे विवेक हिंदू, लेकिन जाति की अगर मैं बात करूँ मैं ब्राह्मण कुल से हूँ, और कोई अगर कह दे मैंने आज तक कोई अंडा खाया हो तो।